तो दोस्तों आप Pariksha एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको MP Police exam के लिए सब इंस्पेक्टर, कांस्टेबल इत्यादि एग्जाम की टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी और उस टेस्ट सीरीज को आप पा सकते हैं चालीस परसेंट ऑफ के साथ। हमारा कूपन कोड है E X A M G O V forty. जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ इसमें आप railway की तैयारी भी कर सकते हैं, RRB NTPC, RRB JE, RRB Group D की तैयारी यदि आप कर सकते हैं तो इसकी टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएगी चालीस परसेंट के डिस्काउंट पर। हमारा कूपन कोड आपको पता है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। और साथ ही साथ यदि आप CTET की भी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन आपके लिए होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, आप कर रहे हैं सीपीसीटी की तैयारी तो आप जानते ही होंगे हम सीपीसीटी से रिलेटेड आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते हैं। और दोस्तों आज लेकर के आए हम लोग सत्रह प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप इन सत्रह में से चौदह क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं, हम प्रत्येक क्वेश्चन के बाद आपके लिए चार से पाँच सेकंड का समय देंगे, आपको मन में आंसर दे लेना है और उसके बाद आपको बताना है कि कितने आपको अंक मिले हैं। यदि आपको कम नंबर मिलते हैं, दस से कम मिलते हैं, तो आपको तैयारी और अच्छे से करनी होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहां पर जाकर के आप हमारी ई बुक ले सकते हैं। सीपीसीटी के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है वो बुक, आप चाहें तो ले सकते हैं। उसकी कीमत उनचास रुपये अभी वर्तमान में है, उसके बाद आगे बढ़ भी सकती है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक पथ है जिससे संदेश संचारित होता है? ठीक है, भौतिक पथ जिससे संदेश संचारित होता है। आपके ऑप्शन है प्रोटोकॉल, सिग्नल, मीडियम या पाथवे। जल्दी से आंसर दे दीजिए, इसका क्या हो जाएगा। चलिए समय समाप्त। सही आंसर है बी, सिग्नल। इसका सही आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नोट्स बनाते जाइएगा साथ साथ में या स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, आपको जो उचित लगता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग सेकंड नंबर का, सिंप्लेक्स संचार का उदाहरण खालिस्तान है। तो जो सिंप्लेक्स होता है आ, कौन से संचार का मतलब जो उदाहरण है? कीबोर्ड एवं परंपरागत मॉनिटर, टेलीफोन एवं मोबाइल फोन, वॉकी टॉकी या द्विमार्गी डेटा लिंक प्रणाली। बताइए कौन है इनमें से सिंप्लेक्स संचार का उदाहरण? चलिए समय समाप्त होता है। दूसरे का सही आंसर है आपका ए, कीबोर्ड एवं परंपरागत मॉनिटर सिंप्लेक्स का एक उदाहरण है। सिंप्लेक्स का उदाहरण क्या है? मतलब डेटा उधर से आप एक स्थान से आ सकता है, इधर से आप वापस डेटा नहीं प्रेषित कर सकते हैं। ठीक है, ये होता है सिंप्लेक्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। हाफ डुप्लेक्स संचार में खालिस्तान होता है। तो हाफ डुप्लेक्स संचार क्या होता है? संपूर्ण संचार में केवल एक पार्टी डेटा संचारित कर सकती है, या बी है दोनों पार्टी संचारित कर सकती है परंतु एक ही समय पर नहीं। अगला है एक ही समय पर दोनों पार्टी संचारित कर सकते हैं, या अगला है कोई भी पार्टी संचारित नहीं कर सकती। दोस्तों ये सीपीसीटी के एग्जाम के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चन सीपीसीटी पूछता है जो थोड़े से बड़े होते हैं पढ़ने में, उनको घुमाएदार होते हैं। ठीक है, तो जल्दी से आंसर दे दीजिए, तीसरे का क्या हो जाएगा।
तो दोस्तों मैं बता दे रहा हूँ तीसरे का सही आंसर हो जाएगा अपना बी, दोनों पार्टी संचारित कर सकते हैं परंतु एक ही समय पर नहीं। हाफ डुप्लेक्स में क्या होता है कि ए से बी तक नेटवर्क का आदान प्रदान तो हो सकता है, परंतु जब ए बी से बात कर रहा होता है तो बी ए को नहीं भेज सकता है। पहले ए बात करेगा बी को, फिर उसके बाद जब इसकी बात खत्म हो जाए तब बी ए को जो है सिग्नल अपनी बात कह सकता है, बात सिग्नल भेज सकता है। ठीक है, वॉकी टॉकी इसका बहुत अच्छा उदाहरण है। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। चौथा क्वेश्चन क्या है, और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चौथा क्वेश्चन, इनमें से किस चैनल में संदेश का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है परंतु कभी भी एक समय में नहीं होता? Full duplex, half duplex, simplex data में ऐसा संभव नहीं या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दे दीजिए चौथे का। अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा था इस, इसके बारे में, पहले जो, जो मेरा क्वेश्चन था उसको पहले ही समझा चुका हूँ। चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा हाफ ड्यूप्लेक्स। इसमें संदेश का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है, जैसे मैंने बताया ए से बी, लेकिन एक समय में नहीं होता। पहले ए करेगा उसको, फिर उसके बाद बी करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, टेलीविज्ञान ब्रॉडकास्टिंग खालिस्तान का एक उदाहरण है। Half duplex, full duplex, simplex या सिंप्लेक्स तथा फुल। चलिए आंसर दीजिए पांचवे का क्या हो जाएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, टेलीविज्ञान ब्रॉडकास्टिंग जो है सिंप्लेक्स का एक उदाहरण है। सिंप्लेक्स क्या होता है, मतलब आप जो टीवी में अपना जो सीरियल्स देख रहे हैं, जो चैनल्स देख रहे हैं, तो केवल वो जो है केवल आप तक संदेश पहुंचा पाएंगे। आप उनको नहीं बोल सकते कि आप ये नहीं कुछ और दिखाइए, आप उनसे बात नहीं कर सकते, आप उनको संदेश अपना नहीं दे सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है सिंप्लेक्स। चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन शामिल करता है बाहर से सूचनाएं ग्रहण करना, दूसरे कंपोनेंट कंप्यूटरों के साथ संचारण करना, इनपुट में दी गई सूचनाओं के आधार पर गणितीय तथा लॉजिक कार्य करना, उपरोक्त सभी प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन के भाग हैं, या डी है, सॉरी ई है, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दे दीजिए, छठवीं का क्या हो जाएगा सही आंसर। तो दोस्त छठवें का आंसर हो जाएगा, मैं बता दे रहा हूं आपको, आशा है आपने अभी तक बता दिया होगा, सी, इनपुट में दी गई सूचनाओं के आधार पर गणितीय तथा लॉजिकी कार्य करना प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन में जो है शामिल किया जाता है। दोस्तों सीपीसीटी में आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, ये मेरा वादा है। आपका अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान सूचना प्रणाली के विकास की आवश्यकता निर्धारण का प्रमुख लक्ष्य है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन जो ऑप्शन से समझ में आते हैं। यह जानना कि क्या संगठन को सूचना की जरूरत है, यह जानना कि एक संगठन को किस सूचना की जरूरत है, यह जानना कि एक संगठन को सूचना कैसे प्रदान की जाए, और यह जानना कि सूचना कब दी जाए। इसी कारण से सीपीसीटी नहीं पास कर पा रहे लोग। देख रहे हैं आप कितना टफ क्वेश्चन है ये। तो बता दीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा सातवें का।
तो दोस्त सातवें का सही आंसर हो जाएगा यह जानना कि एक संगठन को किस सूचना की जरूरत है, सूचना प्रणाली के विकास के लिए जो है आवश्यकता के निर्धारण का प्रमुख लक्ष्य। दोस्तों आठवां क्वेश्चन हो जाएगा, एक संगठन की सूचना आवश्यकताओं को खालिस्तान द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। आपके ऑप्शन है ए मैनेजरों और उपयोगकर्ताओं के साक्षात्कार द्वारा और आम सहमति पर आधारित आवश्यकताओं, यह जानना कि किसी इसी तरह से संगठन क्या करते हैं। अगला है यह जानना कि इसी तरह के संगठन क्या करते हैं। अगला है संगठन को यह बताना कि अपने अनुभव के आधार पर उनकी जरूरत क्या है, या फिर है संगठन के सभी कर्मचारियों को एक प्रश्नावली भेजना। देखिए दोस्तों क्वेश्चन इजी है पर इसी प्रकार के लॉजिकल क्वेश्चन पूछ रहा है आजकल सीपीसीटी। तो आठवें का सही आंसर हो जाएगा ए मैनेजरों और उपयोगकर्ताओं के साक्षात्कार द्वारा आम सहमति पर आधारित आवश्यकताओं को यह जानना कि इसी तरह के संगठन क्या करते हैं। ठीक है, ये हो जाएगा आपके आठवें क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। कॉपीराइट की हुई फाइलों को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना क्यों अनैतिक होता है? जो कॉपीराइटेड फाइलें होती हैं जिनके अंदर ऐसा सी बना होता है, ठीक है, कॉपीराइटेड फाइलें जो होती हैं दोस्तों के साथ शेयर करना क्यों अनैतिक होता है, मतलब क्यों गलत होता है? या अनैतिक नहीं है क्योंकि यह वैध है, या अनैतिक है क्योंकि यह फाइल मुफ्त में दी जाती है, कॉपीराइट की गई फाइल को शेयर करना कॉपीराइट के नियमों का उल्लंघन है, या यह अनैतिक नहीं है क्योंकि फाइल मुफ्त में दी जाती है, या अनैतिक नहीं है क्योंकि इसमें कोई भी कंप्यूटर एक्सेस कर सकता है। सही आंसर दीजिए जल्दी से। नौवें का क्या हो जाएगा सही आंसर? तो दोस्तों नौवें का सही आंसर हो जाएगा सी, कॉपीराइट की गई फाइल को शेयर करना कॉपीराइट के जो नियमों के जो है विरुद्ध है, नियमों का उनके उल्लंघन है, इसलिए कॉपीराइट फाइलें कोई भी यूज नहीं कर सकता है। चलिए बात करते हैं जैसे कॉपीराइट का क्या होता है। जैसे ये वीडियो मैंने आपको अपलोड करके दी है, आप इसी वीडियो को डाउनलोड करके यूट्यूब पर अपलोड करेंगे तो मेरे द्वारा आपको कॉपीराइट दे दी जाएगी, उस, उसका कुछ जुर्माना आपके लिए लग जाएगा, या फिर आपके चैनल से ये वीडियो डिलीट कर दी जाएगी। ठीक है, दसवां क्वेश्चन देखें दोस्त, दसवां क्वेश्चन है हमारा, वह टेक्नोलॉजी जो हाई गति कम्युनिकेशन, लिंक डेटा साउंड और वीडियो के साथ कंप्यूटिंग को क्लीन कर देती खालिस्तान प्रौद्योगिकी कहा जाता है। इंफॉर्मेशन, कम्युनिकेशन, टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट या इनमें से कोई नहीं। दसवें का सही आंसर दे दीजिए जल्दी से। तो जी हाँ दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा दसवें का इंफॉर्मेशन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन भारत का सुपर कंप्यूटर है? परम, अनुपम, पेस, फ्लो सॉल्वर या उपरोक्त सभी। सही आंसर क्या हो जाएगा ग्यारहवें का, जल्दी बता दीजिए। तो दोस्तों सही आंसर है इसका ई, उपरोक्त सभी। जो परम, अनुपम, पेस, ये सभी कंप्यूटर भारत की सुपर कंप्यूटर है। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, कॉम्पैक्ट डिस्क में कौन सी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है? मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोमैग्नेट, लेसर या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दीजिए।
तो मैं बता दे रहा हूँ, बारहवें का सही आंसर हो जाएगा अपना, अपना लेजर, इसका जो है सही आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्त। और इंजीनियरिंग संकाय जिसमें मॉलिक्यूलर साइज की कंप्यूटर डिवाइस बनती है खालिस्तान कहलाती है। ठीक है, इंजीनियरिंग संकाय मतलब जो बी बीई करते हैं, इंजीनियरिंग करते हैं, जिन जिसमें मॉलिक्यूलर साइज की कंप्यूटर डिवाइस बनती है उसको क्या कहा जाता है? Nano technology, molecular processing, silicon grafting या नैनो साइज, या इनमें से कोई नहीं। तेरहवें का सही आंसर दे दीजिए जल्दी से। क्वेश्चन घुमा के पूछा है, इजी है पर दोस्त, सही आंसर इसका नैनो टेक्नोलॉजी। जो बीई वाले कंप्यूटर यूज करते हैं, साइज में छोटे से होते हैं कंप्यूटर, छोटी डिवाइस के कंप्यूटर क्या कहलाते हैं वो वो मॉलिक्यूलर साइज की कंप्यूटर क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं नैनो टेक्नोलॉजी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं चौदहवें क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? अब देखिए चारों ऑप्शन को पढ़िए, इनमें से कौन सी जो है सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली से संबंधित नहीं है? साइबर स्पेस, अपलोड, प्रकाशीय भंडारण या मोडेम। बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर इसका। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा प्रकाशीय भंडारण, क्योंकि साइबर स्पेस, अपलोड और मोडेम ये सब कंप्यूटर से रिलेटेड वर्ड है, साइबर प्रकाशीय भंडारण कंप्यूटर का वर्ड नहीं है। चलिए बात करते हैं सत्रहवें क्वेश्चन, सॉरी पंद्रहवें क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषित नहीं है? लॉगिन, मॉडेम, पासवर्ड, पिनाका। वही सेम क्वेश्चन है, कुछ शब्द हैं उनमें से कौन जो है सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित नहीं है। तो पंद्रहवें का सही आंसर हो जाएगा डी, पिनाका। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन हमारा, ये कथन सीपीसीटी में पूछा ही जाएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब यही क्वेश्चन नहीं की बात कर रहा हूं मैं, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको कम से कम चार से पांच देखने को मिलने वाले हैं, ये मेरा वादा है। तो पढ़ते हैं कथन ए क्या कह रहा है, सूचना प्रौद्योगिकी भारत में बहुत तेजी से क्रियाकलाप का एक अति महत्वपूर्ण विषय क्षेत्र बनता जा रहा है। कारण, कारण समझिए, सॉफ्टवेयर देश के महत्वपूर्ण निर्यातों में से एक है और भारत का हार्डवेयर में बहुत सशक्त आधार है। चलिए अब इनमें से आपने ये पढ़ लिया कथन, दोनों कथन पढ़ लिए, अब ये दोनों कथन में से क्या सही है अब ऑप्शन के हिसाब से पूछते हैं। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का स्पष्टीकरण है। ठीक है, अगला है ए तथा आर दोनों सही है, आर ए का स्पष्टीकरण नहीं है। और सी है ए सही है, आर गलत है, और डी कह रहा है ए गलत है, आर सही है। तो अब पहले क्वेश्चन फिर से पढ़ा देता हूं मैं आपको। तो ए क्या कह रहा है कथन, सूचना प्रौद्योगिकी भारत में बहुत तेजी से क्रियाकलाप का एक अति महत्वपूर्ण विषय क्षेत्र बनता जा रहा है। और फिर कारण आर क्या कह रहा है, सॉफ्टवेयर देश के महत्वपूर्ण निर्यातों में से एक है और भारत का हार्डवेयर में बहुत सशक्त आधार है। चलिए आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा।
हवा निकल गई। चलिए मैं बता दे रहा हूँ, सोलहवें का आंसर हो जाएगा सही सी। ए जो है सही है लेकिन आर गलत है। भारत में सूचना प्रौद्योगिकी बहुत तेजी से बढ़ रहा है, अति महत्वपूर्ण विषय क्षेत्र बनता जा रहा है, लेकिन ये गलत हो जाएगा कि सॉफ्टवेयर देश का महत्वपूर्ण निर्यातों में से एक है। हमारा भारत देश किसी प्रकार की कोई मतलब ज़्यादा महत्वपूर्ण निर्यात नहीं करता है सॉफ्टवेयर का, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आज का। निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। अब कथन पढ़ते हैं हम लोग। पहला कथन क्या है? स्मार्ट पत्रक मतलब स्मार्ट कार्ड एक प्लास्टिक कार्ड है जिसमें एक सूक्ष्म चिप अंतः स्थापित होता है। दूसरा पढ़ते हैं, अंकीय प्रौद्योगिकी जिसको डिजिटल टेक्नोलॉजी कहा जाता है का प्रयोग मुख्यतः नवीन भौतिक संचार माध्यम जैसे उपग्रह तथा तंतु प्रकाशीय संचरण के साथ होता है। अगला देख लेते हैं तीसरा, अंकीय लाइब्रेरी जिसको डिजिटल लाइब्रेरी कहा जाता है एक संगठित इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रलेखों का संग्रह है जो केवल इंटरनेट पर उपलब्ध होती हैं। अब बताइए कौन सा कथन सही है? केवल तीन, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, या डी एक, दो और तीन, तीनों कथन सही है। जल्दी से आंसर दे दीजिए आप। चलिए समय समाप्त होता है और आज की वीडियो का भी समय समाप्त होता है। तो सही आंसर है एक, दो, तीन, जो पहला, दूसरा और जो तीसरा है, तीनों कथन जो है बिल्कुल सत्य है। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ही, दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा ताकि अधिक से अधिक व्यू इस वीडियो पर आ सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।